Hello friends, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग सब कोई? आज मैं एक आलू और parwal ki sabji बनाऊंगी। सब्जी कसा हुआ सब्जी या फिर ग्रेवी, कुछ भी उसको हम बोल सकते हैं। तो देखिए, मैं बनाने के लिए मैं पहले parwal को सबको ये काट लूँगी। तो parwal काटने के लिए मैं parwal को ऐसे घीस ली हूँ, जैसे आप देख रहे हैं। घीस के फिर मैं इसको दो पीस में ये शेप दे के मैं इसको काट लूँगी। तो ये देखिए, ये शेप दे के मैं इसको काट ली हूँ और इसको एकदम स्लोली थोड़ा सा घीस लेना है। मैं आपको और एक ठो भी करके दिखा दे रही हूँ कैसे घीसना है उसको। तो मैं और एक ठो parwal को भी देखिए, इसको पहले ऐसे कट कर ले रहे हैं दोनों साइड से, और फिर इसको जैसे आलू छिलते हैं वैसे नहीं, मतलब पूरा नॉर्मली खाली चाकू से बस थोड़ा सा ऐसे ऐसे इसके ऊपर की जो पतला छिलका है उसको निकाल लेना है। तो ऐसे घीस लेना है। घीसने के बाद फिर इसको दो पीस में ये शेप दे के, जैसे मैं काट रहा हूँ, आप कैसा भी शेप दे के इसको काटिए। मैं इसको ऐसे दो पीस में ऐसे काट लूँ। तो मैं सारे parwal को पहले ऐसे काट लूँगी, फिर इसके सब्जी बनाएंगे। तो ये देखिए, मैं सारे parwal को ऐसे काट ली हूँ और पानी में मैं इसको रख दी हूँ। और इसको बनाने के लिए मैं ली हूँ प्याज, फिर टमाटर, ये फिर जो इसमें जो मसाला डालना है वही वाला जो इसमें है जीरा, गोल मिर्च का, फिर गरम मसाला, अदरक लहसुन और ग्रीन चिली, और ये है और थोड़ा सा तेज पत्ता। तो सब्जी बनाने के लिए मैं कढ़ाई बैठाई हूँ। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाली हूँ। तेल गर्म होने के बाद सबसे पहले सारे parwal को जो मैं काटी थी, सारे parwal को मैं डाल के थोड़ा सा इसको मतलब भून लूँगी, ताकि जो कि हम जो parwal खाते हैं, जो पानी पानी सा टेस्ट आता है ना, इसको पहले थोड़ा सा नमक हल्दी डाल के भून के निकाल लेने से वो टेस्ट मतलब पानी पानी नहीं लगता, अच्छा लगता है। तो नमक हल्दी डाल के मैं थोड़ा सा ये parwal को भी लाल करके भून के निकाल लूँगी। उसके बाद फिर मैं इसको सब्जी बनाऊंगी। तो ये देखिए, मैं parwal में नमक हल्दी स्वाद अनुसार थोड़ा सा डाली हूँ और इसको मैं ये देखिए भून ली हूँ। तो ये हमारा parwal पूरा इस तरह से भुनाएगा। इतना मतलब इसको भूनना है, ज़्यादा नहीं, मतलब थोड़ा सा लाल करके इसका पानी सूख जाए ऐसे भून के मैं निकालने के बाद मैं कढ़ाई में तेल था तो उसमें मैं जीरा और तेज़ पत्ता डाली हूँ। डालने के बाद मैं उसमें प्याज और आलू जो कट करके रखी थी, देखे थे आप, वही आलू और प्याज को मैं इसमें डाल के इसको भी आलू और प्याज को मैं थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लूँगी। फिर जो मैं मसाला दिखी थी दिखाई थी मैं वही उसको मैं जब तक ये गोल्डन ब्राउन हो रहा है तब तक मैं उसको ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये देखिए, ये है वो मसाला मैं ग्राइंड कर ली हूँ। अभी ये मेरा गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो मैं इसमें वो मसाला को डाल दूँ। मसाला को भी डाल के मैं इसको भून लूँगी थोड़ा सा। फिर मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँ, मसाला मसाला जो है अच्छा से भुनाएगा बोल के। उसके बाद मैं थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, हल्दी का पाउडर और रेड चिली का पाउडर डाल के मैं इसको भून रही हूँ। फिर मैं क्या करूँ, इसमें थोड़ा सा टमाटर भी काट के डाल दूँगी। तो ये देखिए, मैं अभी इसमें टमाटर को जो है मतलब आधा छोटा सा टमाटर मैं इसमें काट के डाल दूँ। टमाटर को काट के मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर दूँगी। उसके बाद जो भुना हुआ जो parwal जो मैं भून के निकाली थी उसको भी मैं इसमें ऐड कर दी हूँ। तो ये देखिए parwal को ऐड करने के बाद मैं इसको मिक्स कर दूँगी अच्छा से और मैं इसको अभी क्या करूँगी, कसूँगी, थोड़ा सा कसा हुआ बनाना है। तो मैं इसको अभी कम आंच में ढक ढक के मैं इसको मतलब मिक्स मतलब भूनूँगी, जैसे कि आलू और parwal और मसाला सब भुना के सब अच्छे से गल जाए। तो देखिए मैं इसको ढक दी हूँ, कम आँच करके छोड़ दी हूँ। फिर मैं इसको देखिए ढक के मैं इसको पूरे दस मिनट छोड़ दी थी कम आँच में। दस मिनट बाद खोली हूँ, देखिए ये हमारा सारे गल भी गए हैं और अच्छे से मसाला भुना भी गया है। इसको हम लोग बस थोड़ा कसना है। तो ये देखिए मैं पाँच मिनट और इसको कस दी हूँ तो ये हमारा मसाला पूरा सूख के कसा हुआ parwal जो है ये पूरा अच्छा से बन के रेडी हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा टेस्ट अच्छा लगता है, इसमें हम लोग क्या करेंगे, मतलब एक बाउल जो है ना उसमें मिल्क डालेंगे। एक बाउल मिल्क डालने से ना इसका कलर और टेस्ट में बहुत चेंज आ, जा, आ जाता है। तो ये देखिए मैं इसमें एक बाउल मिल्क डाल के मैं इसको मिक्स कर दी हूँ। थोड़ा सा मिल्क के साथ भी मैं इसको भून लूँगी। तो ये देखिए ये हमारा मिल्क डालने के बाद ये कसा हुआ parwal हमारा जो है पूरा अच्छा से बन के कितना अच्छा दिख रहा है, देखिए बन के पूरा रेडी हो गया। मिल्क डालने से इसका टेस्ट पूरा बढ़ जाता है, तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। ये हमारा कसा हुआ parwal जो है, parwal ke sabji रेडी हो गया है। अगर आपको ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें एक बाउल पानी भी डाल दीजिए और बॉईल कर दीजिए। तो ये देखिए हमारा मतलब parwal का जो ग्रेवी है वो भी तैयार हो गया। आप कसा हुआ रखना चाहेंगे तो उसको मत पानी मत ऐड कीजिए, बस ऐसे ही रख दीजिए। और ये हमारा parwal की ग्रेवी बनके पूरा रेडी।
तो मेरा parwal ke sabji का वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके बताइएगा। और दुबई में क्या हो रहा था ना, बहुत दिन से parwal नहीं मिल रहा था, मतलब जब से लॉकडाउन हुआ है उस समय से नहीं मिल रहा था, तो अभी मिला है। तो मैं आज parwal ke sabji बनाई हूँ, तो आप लोग भी ज़रूर एक बार घर में ऐसा parwal ke sabji को ट्राई कीजिए। और एक तो है कि उसमें मिल्क थोड़ा ऐड करके बनाइएगा, लास्ट में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, मतलब टेस्ट पूरा चेंज हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। तो ठीक है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कैसा था। और आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा मुझे वो भी बताइएगा। और अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और हम लोग फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।